विधायक से मुख्यमंत्री बनने तक के इनके सफर पर।
विष्णुदेव साय, किसान के बेटे, जमीन से जुड़े नेता और chhattisgarh के चौथे मुख्यमंत्री। गांव के सरपंच से राज्य के मुख्यमंत्री तक का सफर आसान नहीं था, लेकिन विष्णुदेव साय ने कभी हार नहीं मानी। 21 फरवरी 1964 को अविभाजित मध्य प्रदेश के रायगढ़ जिले के बगिया में पैदा हुए विष्णुदेव साय किसान परिवार से आते हैं, लेकिन राजनीति भी उन्हें विरासत में मिली। 1990 में विष्णुदेव साय ग्राम पंचायत बगिया के सरपंच चुने गए। उसी साल विधानसभा चुनाव हुए तो भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर तपकरा से विधायक चुने गए और 1998 तक लगातार दो चुनाव जीतकर विधायक के रूप में काम करते रहे। साफ छवि और जमीन से जुड़ाव के चलते बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व ने 1999 में उन्हें रायगढ़ से लोकसभा चुनाव का टिकट दिया। विष्णुदेव साय ने ये चुनाव भी जीता। 2014 में मिली लगातार चौथी जीत के साथ उन्हें केंद्र सरकार में शामिल होने का न्योता भी मिल गया, जहां उन्होंने 2019 तक केंद्रीय राज्य मंत्री के रूप में इस्पात, खनन, श्रम व रोजगार मंत्रालय का कामकाज संभाला। जून 2020 में पार्टी ने विष्णुदेव साय को chhattisgarh का प्रदेश अध्यक्ष नियुक्त किया, जहां से उन्होंने पार्टी को chhattisgarh में दोबारा अपने पैरों पर खड़े होने की ताकत दी। इसका असर 2023 के विधानसभा चुनाव में भी देखने को मिला। बीजेपी ने राज्य में जबरदस्त वापसी की। विष्णुदेव साय राज्य के नए मुख्यमंत्री बने। cm vishnu deo sai अपनी विनम्रता, जमीन से जुड़े स्वभाव, काम के प्रति समर्पण और दृढ़ संकल्प के लिए जाने जाते हैं। अब इनका संकल्प है विकास के पथ पर chhattisgarh का परचम लहराना। कैसे होगा ये? क्या है chhattisgarh के समग्र विकास का प्लान? इन्हीं सवालों के जवाब के लिए news 18 India diamond state summit में स्वागत कीजिए chhattisgarh के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय का।
chhattisgarh के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय जी, News18 इंडिया के Diamond States Summit Chhattisgarh में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी धन्यवाद।
तीन बार विधानसभा, चार बार लोकसभा, केंद्र में राज्य मंत्री, स्टेट के अब आप मुख्यमंत्री, प्रदेश अध्यक्ष भी आप रहे हैं। और नहीं सही वो अब की बार बदलेगो, आपने इस बार ये नारा भी लगाया था। तो क्या सोचकर आप आए कि क्या बदलेंगे, क्या बदला, क्या और बदलना चाहेंगे?
देखिए, एक तो chhattisgarh राज्य का निर्माण हम लोगों ने किया। जन जन के नेता श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी जब प्रधानमंत्री बने देश की जनता के आशीर्वाद से, तो 1 नवंबर 2000 को chhattisgarh राज्य का निर्माण किया और ये सोचकर कि chhattisgarh का सर्वांगीण विकास होगा। और chhattisgarh राज्य के निर्माण के बाद शुरुआती का 3 साल बहुमत के आधार पर कांग्रेस की सरकार बनी, लेकिन जब पहला विधानसभा का चुनाव आया तो chhattisgarh की जनता ने भारतीय जनता पार्टी को आशीर्वाद दिया, भारतीय जनता पार्टी को जनादेश दिया। पहली बार हम लोग सरकार बनाए और डॉक्टर रमन सिंह जी मुख्यमंत्री बने। तो श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी के सपनों को पूरा करने का काम डॉक्टर रमन सिंह जी ने प्रारंभ किया। सबसे पहले तो बड़ी समस्या थी यहाँ पर, गरीबी थी, भूखमरी थी, लोग यहाँ पर भूख से मर भी जाते थे, बच्चे उपवास होते थे। लेकिन भारतीय जनता पार्टी की सरकार और तत्कालीन मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह जी ऐसी पीडीएस की व्यवस्था यहाँ पर चालू किए, जिसके कारण वो पूरे देश में चाउर वाले बाबा के नाम से विख्यात भी हुए। और जिन गरीब लोगों को भूखमरी के कारण कोदो, कुटकी, महुआ खाना पड़ता था, आज वो भूखमरी chhattisgarh में है नहीं। और 15 वर्षों में भारतीय जनता पार्टी की सरकार में chhattisgarh का चहुमुखी विकास हुआ, जो एक पिछड़ा हुआ और गरीब प्रदेश के रूप में, अ, जो ये जाना जाता था, उसको वहाँ से उठाने का काम भारतीय जनता पार्टी के सरकार ने, तत्कालीन मुख्यमंत्री जी ने किया है। और chhattisgarh में मैं कह सकता हूं कि जो भी विकास हुआ है हर क्षेत्र में, सड़क, बिजली, पानी, चिकित्सा, आज शिक्षण के क्षेत्र में जितनी संस्थाएं आई हैं, ये सब हम लोग के 15 वर्ष के कार्यकाल में आए हैं। और अभी 2023 के चुनाव में फिर से यहाँ की जनता चौथी बार भारतीय जनता पार्टी को आशीर्वाद देकर सरकार में बैठाई है। तो सबसे बड़ा चैलेंज तो हम लोगों के पास था कि सरकार के प्रति जो एक जनता का अविश्वास था, उस विश्वास को हासिल करना। और हम समझते हैं कि इन सात महीना के कार्यकाल में वो विश्वास हम लोगों ने हासिल किया है और मोदी की गारंटी जिस पर हम लोगों को यहाँ का जनादेश मिला, मिला है, सरकार में बैठे हैं, सात महीने में ही मोदी की गारंटी का बहुत सारा काम, प्रधानमंत्री आवास, हमारे किसानों का धान 21 क्विंटल प्रति एकड़ खरीदना, इकतीस सौ रुपया प्रति क्विंटल धान का कीमत देना, 70 लाख से ज़्यादा माता बहनों को महतारी वंदन योजना में प्रति महीना 1000 उनके खाते में भेजना, रामलला दर्शन योजना का शुभारंभ करना, पीएससी जैसे घोटाले को सीबीआई को सौंपना, ये सब काम मात्र ही छः सात महीने के कार्यकाल में हमारी सरकार ने किया है। और एक सरकार के प्रति chhattisgarh की जनता का विश्वास लौटा है, विश्वास बढ़ा है।
विष्णुदेव जी, आपकी बड़ी विशिष्ट उपलब्धि है, chhattisgarh के आप पहले आदिवासी मुख्यमंत्री हैं। आप आदि बहुत समय पहले से जो ओरिजिनल जो यहाँ के वासी हैं आदिवासी, आपकी लेकिन दौड़ बड़ी लंबी रही है। पिछले 50 साल से आपकी दौड़ और कश्मकश आपकी जारी है। आप 10 साल के थे, आपके पिताजी गुजर गए, आपके दो छोटे भाई थे, आपको उनकी भी देखरेख करनी थी, चौथी कक्षा में आप पढ़ते थे। उसके बाद 35 साल का आपका राजनीतिक जीवन रहा, कई उतार चढ़ाव आपने देखे। और लेकिन अब जब आप आदिवासियों को देखते हैं, यहाँ पर 34% आपकी राज्य की आबादी जो है वो आदिवासी हैं, लगभग आप अब 60 साल के हो रहे हैं। आप कैसे देखते हैं कि क्या तरक्की आपने पिछले कई सालों में देखी, आपको लगता है कि वो धीरे हुई और अब उसको तेजी से रफ्तार कैसे दे पाएंगे? अब आप, आपने कुछ बातें अभी बताई, लेकिन अगर हम सिर्फ आदिवासी, अ, समुदाय की अगर हम बात करें, उनको किस तरीके से रफ्तार दे पाएंगे आप?
देखिए, chhattisgarh में आदिवासी पॉपुले-, पॉपुलेशन 32% है और मैं भी एक आदिवासी परिवार से हूँ और 10 साल हमारी उम्र थी तभी हमारे सर से पिताजी का साया उठ गया था। और चूंकि परिवार में मैं सबसे बड़ा भाई था, मेरे पीछे 3 और भाई थे, माताजी थी, तो हम तो यही सोचते थे कि हम खेती-बाड़ी करेंगे, भाइयों को पढ़ाएंगे लिखाएंगे।
उनको नौकरी दिलाएंगे और माताजी का भी सेवा करेंगे और भाइयों को भी सक्षम बनाएंगे। और पढ़ाई पूरी करके हमने भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन की और भारतीय जनता पार्टी ने जो भी दायित्व दिया उसको पूरी ईमानदारी और निष्ठा के साथ करते गया। और हम कभी सोचे नहीं थे, हम तो मुख्यमंत्री की बात आप कहते हैं, हम सरपंच भी बनने की नहीं सोचे थे कि हम कभी जीवन में सरपंच भी बनेंगे, लेकिन ये जनता का आशीर्वाद और भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेताओं का विश्वास कि हमने जो निष्ठापूर्वक पार्टी के लिए काम किया उस पर विश्वास करके पार्टी हमको आगे बढ़ाते गई। हम एक पंच से अपनी राजनीतिक यात्रा शुरू किए। पाँच साल पंच रहने के बाद सरपंच बने और निर्विरोध सरपंच थे। छह महीना हुआ था और विधानसभा का चुनाव आ गया। भारतीय जनता पार्टी ने मुझे भारतीय जनता पार्टी विधायक का प्रत्याशी बनाया और अच्छे से पहला ही चुनाव हम जीते विधायक का, जनता ने हमें जिताया। उसके बाद लगातार आगे बढ़ते गए, कभी पीछे मुड़ के देखे नहीं और जनता के आशीर्वाद से और हमारे शीर्ष नेताओं के विश्वास से तीन बार विधायक, चार बार सांसद, तीन बार प्रदेश अध्यक्ष का दायित्व। और मोदी जी जब 2014 से लेकर 2019 तक प्रधानमंत्री बने तो उनके शासन के प्रथम कार्यकाल में राज्य मंत्री के रूप में मुझे काम करने का अवसर मिला। और जब 2023 का विधानसभा चुनाव आया तो भारतीय जनता पार्टी फिर कुनकुरी विधानसभा से हमको अपना प्रत्याशी बनाया, चुनाव जीते। और आज हमारा सौभाग्य है, हमारे पार्टी के शीर्षस्थ लोगों का विश्वास है और जनता का आशीर्वाद है कि आज मुख्यमंत्री के दाय, मतलब दायित्व पर हैं।
सरपंच के बारे में आपने सोचा नहीं था, मुख्यमंत्री आप बन गए, कभी आपने कुछ मांगा नहीं, बहुत कुछ आपको मिला। 2000 में वाजपेयी जी ने chhattisgarh बनाया, 24 साल हो चुके हैं अब इसको। chhattisgarh की अगर इस वक्त हम अर्थव्यवस्था देखें तो लगभग 5 लाख करोड़ के करीब है। अब आपने ये एक अपने लिए चुनौती ले ली है कि अगले 4 साल में हमने इसको 10 लाख करोड़ पे ले जाना है इसको, इस अर्थव्यवस्था को। अब जब आप उसको देखते हैं 5 लाख से 10 लाख करोड़, तो किस तरीके से आप देखते हैं कि कौन से वो खास आपके फोकस एरियाज रहेंगे जिनके ऊपर आपकी खास नजर रहेगी जिससे ये जल्दी जल्दी हो सकेगा?
देखिए, मैंने पहले ही कहा है कि chhattisgarh एक पिछड़ा हुआ राज्य था और आज chhattisgarh को 24 साल हो गए और इसमें ज़्यादा समय तक भारतीय जनता पार्टी की सरकार रही है। तो आज chhattisgarh का जो भी विकास हुआ है ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार में हुआ है, जिसका जिक्र मैं कर चुका हूँ। यहाँ पर भूखमरी होती थी, यहाँ पर रोड नहीं होते थे, पीने की पानी की समस्या थी, लेकिन आज पिछले 15 वर्षों में जो भी यहाँ विकास हुआ है, सड़क, बिजली, पानी, ये सब हमारी सरकार ने किया है। और भारत सरकार में भी जब जब भारतीय जनता पार्टी सरकार में रही है, स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी जी प्रधानमंत्री रहे, अभी 10 वर्षों से श्री नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री हैं, तो उनकी अनेक कल्याणकारी योजनाओं के माध्यम से chhattisgarh का विकास हुआ है। आज अगर घर-घर में बिजली पहुंची है तो ये भी नरेंद्र मोदी जी का सौभाग्य योजना है, हर घर बिजली योजना है। आज घर-घर में अगर नल के द्वारा पानी पहुंचा रहे हैं, ये भी मोदी जी का जल जीवन मिशन और शहरी क्षेत्रों में अमृत मिशन, इसका योगदान है। आज अगर हमारी माता और बहनों को धुआं से मुक्ति दिलाने के लिए प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना में गैस का सिलेंडर देने का काम इस देश में किसी ने किया है तो ये भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया है। यहाँ गरीब लोगों को सबके सिर में पक्का का छत हो, इसके लिए प्रधानमंत्री आवास की व्यवस्था भी हमारी सरकार ने किया है। घर घर जनधन का खाता, आज जनधन का खाता के माध्यम से जो भी सरकार का जो पैसा है वो 100% लोगों तक पहुंच रहा है। तो ये सब काम स्वच्छ भारत मिशन योजना आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने, अ, इस देश में लागू किया। आज शौचालय निर्माण का काम हमको अच्छी तरह से याद है, जब 15 अगस्त 2014 को प्रधानमंत्री के रूप में लाल किला के प्राचीर से स्वच्छ भारत मिशन की घोषणा किए तो विरोधी हंसते थे कि ये टॉयलेट बनवाने का काम, ये साफ सफाई का काम ये प्रधानमंत्री का है क्या। लेकिन हम लोग गांव के लोग हैं, हम लोग जानते हैं कि गरीबों के लिए शौचालय का निर्माण कितना मतलब महत्वपूर्ण है, उनके मान और सम्मान से जुड़ा हुआ है। पहले गांव में और विशेषकर बरसात के दिनों में अधिकांश गरीबों के यहाँ शौचालय नहीं होता था, तो हमारे समाज की जो इज्जत है, माताएं बहनें हैं, वो सूर्यास्त का बाट जो होती थी कि कब सूर्यास्त हो तो शौच के लिए बाहर निकले। लेकिन ये सब मान और सम्मान को किसी ने इस देश में समझा तो हमारे एक गरीब का बेटा प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने समझा और आज इस देश के आ, आ, गरीब परिवार के लिए शौचालय का निर्माण हुआ। कई प्रदेश में इस शौचालय को इज्जत घर के नाम से भी जानते हैं।
तो इस तरह से गरीबों के लिए काम किया। और मुझे अच्छी तरह से याद है जब 2014 में प्रधानमंत्री के रूप में पहले दिन वो पार्लियामेंट में प्रवेश किए तो सबसे पहले तो पार्लियामेंट को झुककर उन्होंने प्रणाम किया और पहले ही अपने उद्बोधन में उन्होंने कहा था कि मेरी ये सरकार गरीबों के लिए समर्पित सरकार रहेगी। और उनका पहला पांच साल गरीबों के लिए ही समर्पित रहा। गरीबों के लिए शौचालय का निर्माण, गरीबों के लिए जनधन खाता, गरीबों के लिए गैस का सिलेंडर देने का काम, इस सारा काम गरीबों से जुड़ा हुआ उन्होंने पा-, पहले पांच साल में किया।
2000 में राज्य बना, राज्य हमने बनाया, बीजेपी का ये कहना है, संवारेंगे भी हम ही इसको, इस राज्य को। कांग्रेस की सरकारें भी रही पहले, बीजेपी की सरकारें भी रही यहाँ पर। एक बात अभी जो विपक्ष कहता है कि दाएं बाएं, आपके नाम का वो थोड़ा सा व्यंग्य की तरीके से लेकर दाएं बाएं साएं साएं करके उन्होंने ये कहा कि कोई काम नहीं हो रहा, दाएं बाएं साएं साएं वाली बात उन्होंने की, लेकिन आपने उसी को घुमाकर ये कहा कि यहाँ पर काम साएं साएं हो रहा है, मतलब तेजी से, रफ्तार से काम हो रहा है। तो कांग्रेस जिस तरीके से कह रही है कि यहाँ पर काम नहीं हो रहा, क्राइम का रेट बढ़ रहा है, जिन चीजों के ऊपर नजर होनी चाहिए वो कई चीजें नजरअंदाज हो रही हैं, तो उसको आप कैसे देखते हैं उनके कार्यकाल को, और किस तरीके से काम इस वक्त साएं साएं रफ्तार के साथ हो रहा है?
देखिए, 2018 के विधानसभा चुनाव में chhattisgarh की जनता इनके लोक लुभावन घोषणा पत्र में विश्वास करके बहुत बड़ा जनादेश कांग्रेस पार्टी को दिया था। एक तरफा जनादेश मिला था। 15 साल में हमारी सरकार chhattisgarh का सर्वांगीण विकास की थी, उसके बाद भी हम लोग 15 सीट में आ गए थे। लेकिन कांग्रेस जनादेश को संभाल नहीं पाई। जो विश्वास chhattisgarh की जनता ने किया था उस विश्वास को कायम रख नहीं पाई। लगातार जनता को धोखा देने का काम कांग्रेस पार्टी की सरकार ने किया। 36 वादे थे, 36 वादे में एक भी वादा उनका 5 साल में पूरा नहीं हुआ। और मैं अनेकों बार उनको चैलेंज किया प्रदेश अध्यक्ष के नाते कि भूपेश बघेल जी बताएं, अगर 36 में एक भी वादा अगर शत प्रतिशत पूरा किए हों तो हम राजनीति छोड़ देंगे, राजनीति से संन्यास ले लेंगे।
हम्म, राजनीति छोड़ देंगे।
लेकिन उनकी कभी हिम्मत नहीं हुई, काहे कि उन्होंने 36 में से एक भी वादा 5 साल में पूरा नहीं किया था और इसका खामियाजा उनको अगले 2023 के विधानसभा के चुनाव में भुगतना पड़ा। विश्वास तो खोए ही खोए, लेकिन पूरे chhattisgarh को करप्शन में धकेल दिया। आज यहाँ क्या-क्या घोटाले नहीं हुए। शराब घोटाला हुआ, कोयला घोटाला हुआ, रेत घोटाला हुआ, आपका जंगल घोटाला हुआ, आज कितने इनके लोग घोटालों में उनके ऊपर एफआईआर हुआ है और लंबे समय से जेल की सलाखों के अंदर में इनके लोग, इनके नेता, इनके उस समय के अधिकारी जो इनको सहयोग की, आज डेढ़ डेढ़ साल, एक एक साल से जेल के अंदर में है, उनको जमानत नहीं मिल रहा है। तो ये सब इनके भ्रष्टाचार का ये परिणाम है। और आज भी लगातार जांच चल रही है और लोगों का जेल के अंदर जाना आज भी मतलब बदस्तूर जारी है। जो हमारे भविष्य हैं, जो हमारे बेटा बेटी हैं, पीएससी जैसे जो एक मतलब जिसमें ऐसा लगता था कि इसमें कोई करप्शन का गुंजाइश नहीं है, उसको भी इन्होंने छोड़ा नहीं। आज उसको भी हम लोग सीबीआई को सौंप चुके हैं, सीबीआई उस पर भी जांच कर रही है।
महिला सशक्तिकरण पे आपने काफी काम किया है, जिनको उसका लाभ मिला वो भी आज हमारे पास आए हुए हैं यहाँ पर। तो महिला सशक्तिकरण पे आपने क्या-क्या सोचा था कि आप करेंगे और वहां पर क्या-क्या लग रहा है आपको कि और आप करना चाहेंगे वहां पर?
देखिए, वैसे तो महिलाओं को भारतीय जनता पार्टी में काफी सम्मान मिला है। मैं कहना चाहूंगा कि जब यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी, डॉक्टर रमन सिंह मुख्यमंत्री थे, तो पंचायत में पचास परसेंट आरक्षण देने का काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार डॉक्टर रमन सिंह तत्कालीन मुख्यमंत्री ने किया। आज केंद्र में भी अगर विधानसभा और लोकसभा में 33 परसेंट आरक्षण देने की बात हुई है, ये संसद में बिल भी पास हो गया है, तो ये भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया है। आज वे हेल्थ सेल्फ ग्रुप के माध्यम से महिलाओं को आगे लाने का काम ये भी हमारी सरकार ने किया है। आज उनको आर्थिक रूप से सशक्त करने के लिए उनको कई योजनाओं के माध्यम से रोजगार से जोड़ने का काम हमारी सरकार ने किया है। और महतारी बंधन योजना में सत्तर लाख से ज्यादा विवाहित माता बहनों को हम लोग प्रति महीना एक हजार रुपया उनके खाते में दे रहे हैं। पांच महीना दे चुके हैं, कल फिर अगला किस्त, छठवां किस्त जाने वाला है। और आज अधिकांश लोग यहाँ गरीब हैं, गांव में रहते हैं, और उनके लिए मैं समझता हूं कि एक हजार रुपया आर्थिक सहयोग प्रति महीना ये बहुत बड़ी बात है। आर्थिक सशक्तिकरण इसमें महिलाओं का बहुत हो रहा है।
विष्णुदेव जी, कई दफा जब आप किसी एक राज्य में रह रहे होते हैं तो आपको लगता है कि यहाँ पर कई कमियां, क्योंकि आपको शायद दूसरे राज्यों का पता नहीं होता। तो Diamond States Summit में भी हमारी यही कोशिश है कि हम अलग-अलग राज्यों में जाकर पता करने की कोशिश करें कि वहां क्या हो रहा है, वहां पर क्या ऐसी उपलब्धियां हैं जो कई और जगहों पर लोग तरस रहे हो जिन चीजों के लिए। जैसे chhattisgarh में आपके पास बिजली बहुत उत्पादन होता है, यहाँ पर जबरदस्त बिजली का उत्पादन होता है, पावर सरप्लस स्टेट है ये। कई स्टेट्स में इंडिया में बिजली की बहुत कमी है और बिजली को लेके हमेशा ही वहां पर कोई ना कोई दिक्कत वहां बनी रहती है। 24 घंटे का सप्लाई कई जगहों पर chhattisgarh में मिलता है। आप बिजली का जो नेटवर्क है और उसको आप फैला रहे हैं, लेकिन क्योंकि बिजली यहाँ पर हमेशा मिलती रही, सस्ती मिलती रही, अभी आपने थोड़ी सी कोशिश की कि 8% उसका दर बढ़ाया जाए, तो 200 स्टील की जो आपकी फैक्ट्रीज हैं उन्होंने कह दिया कि हम काम नहीं करेंगे, आपकी आपने हमारा बिजली का रेट बढ़ा दिया, अब हम को इसमें कोई मुनाफा नहीं होने वाला। तो उन्होंने अभी प्रोटेस्ट किया आपके इस ऑर्डर को लेके कि इस डिसीजन को लेके कि हमने बिजली के दर बढ़ाने हैं। बिजली यहाँ पर बहुत मिलती है, बिजली की हमेशा यहाँ पर सप्लाई रहती है, थोड़ा सा रेट बढ़ाया गया। तो इसको आप कैसे देखते हैं कि जब आप 5 लाख करोड़ से 10 लाख करोड़ की तरफ जा रहे हैं, उसके लिए जब आप अपने रेट्स बढ़ाने की कोशिश करेंगे, इस तरीके की जो आपको मुश्किलें आएंगी, इनको आप कैसे देखते हैं?
देखिए, chhattisgarh में बिजली को अच्छी स्थिति में पहुंचाने का काम भी 15 वर्षों के अपने सरकार में डॉक्टर रमन सिंह जी ने किया। सरप्लस बिजली उसी समय यहाँ पर हुआ और 24 घंटे उस समय बिजली देते थे। किसानों को थ्री एच पी और पाँच एच पी में, मतलब थ्री एच पी में 6000 यूनिट साल का और फाइव एच पी में 7500 यूनिट साल का उनको फ्री किसानों को दे रहे हैं, जो आज भी जारी है, वो भी दे रहे हैं। और जो बीपीएल परिवार के हैं उनको 30 यूनिट बिजली महीने का फ्री दे रहे हैं। ये सब चल ही रहा है। लेकिन आपको भी पता है कि सब चीज महंगी हो रही है, लेकिन पिछले 5 वर्षों में बिजली का कीमत यहाँ पर बढ़ा ही नहीं और इस कारण से विभाग के ऊपर काफी कर्ज बढ़ गया है। इसलिए हम लोगों ने नॉमिनल बढ़ाया है। घरों के बिजली में मात्र 20 पैसा प्रति यूनिट बढ़ाए हैं और उद्योग में भी मात्र 25 पैसा प्रति यूनिट बढ़ा है। वो टेरिफ और लोड सेटिंग वगैरह है वो सब मिला के थोड़ा ज्यादा है, लेकिन फिर भी इस साल 743 करोड़ का हम लोग लाभ, जिनकी आप चर्चा किए, जो स्पंज आयरन के उद्योगपति हैं, उनको 747 करोड़ रुपया इस साल भी देने का काम हम लोग कर रहे हैं, उनको फायदा पहुंचाने का काम कर रहे हैं।
पच्चीस से तीस किलोमीटर दूर यहाँ पर नया रायपुर है। अभी आप वहां से ही आ रहे थे यहाँ पर आने से पहले। आपका नया आवास भी वहां पर तैयार हो रहा है, शायद आप वो देखने भी गए थे वहां पर जो नया आवास वहां तैयार हो रहा है। नया रायपुर chhattisgarh का एक सिंबल बनेगा कि chhattisgarh आगे बढ़ रहा है। कुछ किलोमीटर यहां से और आगे हम चलें अगर बस्तर के जंगलों के अंदर, घने जंगलों के अंदर, जहां पर नक्सलवाद अभी भी चल रहा है, आपका ऑपरेशन क्लीन स्वीप वहां पर काम कर रहा है कि किस तरीके से हम नक्सलवाद भी chhattisgarh से धीरे-धीरे खत्म करें और फिलहाल उसको कम करने की पूरी कोशिश चल रही है। आपने क्या समझा है नक्सलवाद को, किस तरीके से, क्या वहां पर चुनौतियां आ रही हैं, क्यों वो अभी भी यहां पर पनप रहा है और उसको कैसे आप ऑपरेशन क्लीन स्वीप के जरिए खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं?
देखिए, नक्सलवाद एक यहाँ की बड़ी समस्या है हमारे प्रदेश की, लेकिन आपको हम बताना चाहेंगे कि जब हम लोगों की 15 साल सरकार थी तब भी नक्सलवाद के साथ तत्कालीन सरकार मजबूती के साथ लड़ाई लड़ी और जब अभी हम 7 महीने से यहाँ पर सरकार में हैं तो हम लोगों की लड़ाई और मजबूत हुई है। और प्रारंभिक दौर में ही हमारे देश के यशस्वी गृह मंत्री आदरणीय अमित शाह जी यहाँ पर आए थे, बैठक लिए थे और उन्हें एक टारगेट दिया था कि 3 साल में यहाँ से नक्सलवाद को समाप्त करना है और उस अनुरूप हम लोग काम भी शुरू कर दिए हैं। डबल इंजन की सरकार का भी हम लोग को लाभ मिल रहा है। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये 7 महीने में ही 150 के करीब नक्सली मारे गए हैं। हम लोग सिर्फ, आ, दोनों रास्ता नक्सलियों के सामने में रखे हैं। अगर आप गोलीबारी की बात करोगे तो सरकार गोलीबारी से उसका जवाब देगी, उसके लिए सरकार सक्षम है। लेकिन आप अगर मुख्य विकास की मुख्यधारा से जुड़ना चाहोगे, आत्मसमर्पण करोगे, तभी आपके साथ न्याय होगा। और आज 150 नक्सली मारे गए हैं और 1000 से ज्यादा नक्सली गिरफ्तार और आत्मसमर्पण भी किए हैं। और जो भी आत्मसमर्पण कर रहे हैं उनके साथ सरकार न्याय कर रही है। और हम लोग लगातार अध्ययन कर रहे हैं कि किन प्रदेशों में उनके साथ पुनर्वास की नीति हो या जो भी उनको लाभ पहुंचाने का हो, अच्छा से अच्छा क्या हो सकता है, उसका अध्ययन हम सब लोग कर रहे हैं। और मैं आपको बताना चाहूंगा कि हमारे जो गृह मंत्री हैं इस प्रदेश के विजय शर्मा जी, आज इन्हीं बातों को लेकर आसाम गए हुए हैं। हम लोगों ने सुना है कि वहां की पुनर्वास नीति बहुत अच्छी है, तो उसके अध्ययन के लिए हमारे गृह मंत्री जी गए हुए हैं और जो भी नक्सली विकास की मुख्य धारा से जुड़ना चाहेंगे आ, उनके साथ सरकार बहुत अच्छे से पेश आएगी और जितना उनका अच्छा से अच्छा कर सकते हैं वो हम लोग करेंगे और मजबूती के साथ आ, हमारी सरकार नक्सलवाद के साथ लड़ रही है और मुझे ये संदेह नहीं है कि अब ये धीरे धीरे सिकुड़ते जा रहा है। ये सात महीने में हमने तेईस सुरक्षा कैंप खोला है और एक सुरक्षा कैंप खोलने का अर्थ है जहां सुरक्षा कैंप खोले हैं उसके पांच किलोमीटर रेडियस में जितने भी गांव आते हैं उन गांव से नक्सलियों का पलायन हो जाता है। वहां पर पूरी तरह से सरकार की जो योजना है उसको पहुंचाने का काम हम लोग कर रहे हैं। और मैं आपके माध्यम से ये भी बताना चाहूंगा कि हम लोग एक नियद नेल्लानार योजना शुरू किए हैं। ये नियद नेल्लानार गोंडी भाषा में है, इसका हिंदी अनुवाद है आपका अच्छा गांव। तो ऐसे तेईस कैंप के अंतर्गत इक्यानबे गांव शामिल हैं और इन इक्यानबे गांव में पिछले सात महीने में सरकार के करीब सत्रह विभाग उसमें इन्वॉल्व हैं और करीब बावन या अंठावन व्यक्तिमूलक योजना और करीब अठारह सार्वजनिक योजना इसको प्राथमिकता के साथ वहां पहुंचाने का काम हमारी सरकार कर रही है। वहां कोई जाते नहीं थे, वहां रास्ता नहीं था तो रास्ता बनवाने का काम कर रहे हैं, सड़क बन रहा है, वहां बिजली पहुंचा रहे हैं, वहां राशन कार्ड नहीं होता था राशन कार्ड बना रहे हैं, वहां पर मोबाइल वैन से वहां पर राशन भेज रहे हैं, अनाज भेज रहे हैं, उनका आधार कार्ड बनवा रहे हैं, वहां स्कूल खोल रहे हैं, अस्पताल खोल रहे हैं, वहां पर दूर संचार का मोबाइल टावर खड़ा कर रहे हैं। इस तरह से हमारी सरकार बिल्कुल प्राथमिकता के साथ ऐसे जो पांच जिले अभी बचे हैं जिसमें सुकमा, बीजापुर, दंतेवाड़ा, नारायणपुर और कांकेर का कुछ हिस्सा है जो नियद नेल्लानार योजना के अंतर्गत आते हैं, ऐसे सभी गांवों में विकास को हमारी सरकार प्राथमिकता के साथ पहुंचा रही है। और मैं आपको ये भी बता दूं कि यहाँ के लोग विकास की मुख्य धारा से जुड़ना चाहते हैं, लेकिन पहले उन तक कोई पहुंचता नहीं था और हमारी सरकार उन तक पहुंच बना रही है और सारी सरकार की योजनाओं को वहां पहुंचा भी रही है। और मुझे पूरा विश्वास है ऐसे क्षेत्रों की जनता से उनका भरपूर हम लोग को साथ भी मिल रहा है और अब नक्सली को उखाड़ फेंकने में उनका भी आशीर्वाद हम लोग को मिलने वाला है।
बोली का जवाब बोली से, अभी आप बता रहे थे बोली का जवाब बोली से और गोली का जवाब गोली से। नियाद नेलनार आपने स्कीम भी यहाँ पर लॉन्च करी आपने, ये इसलिए कि आपके पास बहुत ज्यादा वन संपदा है, यहाँ पर 40 से 42% आपके पास वन संपदा chhattisgarh के ऊपर है। तो इस वन संपदा के कारण कई दफा उसको देख के ही बनता है कि कितनी बड़ी चुनौती chhattisgarh के सामने खड़ी है कि आप पहुंचे तो कैसे पहुंचे। जो आप अभी बात कर रहे थे कि वहां पर कैंप लगाए गए, ये 23 आपने कैंप लगाए, जब 5 किलोमीटर तक सरकारी सुविधाएं पहुंचाने का एक जरिया बन गया वहां पर कि सरकारी सुविधा तो हम पहुंचा सकें किसी तरीके से। लेकिन जब आप नक्सलवाद को देखते हैं, जब कोई हथियार उठाता है एक बार, चाहे वो लाइट मशीन गन हो, चाहे वो दोनाली बंदूक हो, तो उससे एक ताकत महसूस होती है। जब वो ताकत महसूस होती है आपको लगता है कि इससे तो काम भी हो सकता है, इससे अगर काम हो सकता है तो इससे पैसे भी कमाए जा सकते हैं, इससे पैसे कमाए जा सकते हैं तो इससे क्राइम भी हो सकता है, क्राइम हो सकता है तो क्योंकि ऑर्गेनाइज्ड है तो ये ऑर्गेनाइज्ड क्राइम बन सकता है। तो क्या आप ये समझते हैं कि जो नक्सलवाद chhattisgarh में पिछले लगभग 4 दशक से है, वो अब अपनी आइडियोलॉजी, सोच को छोड़ के ऑर्गेनाइज्ड क्राइम की तरफ बढ़ गया है, या अभी भी सोच है उसमें, या ये दोनों चीजें एक साथ हो रही हैं अब?
नहीं, अब तो पहले कभी होता रहा होगा, एक उनका आइडियोलॉजी रहा होगा, आइडियोलॉजी रहा होगा, लेकिन आज वो लोग भी भटक गए हैं और इसको कहीं ना कहीं, आ, लेवी वसूलने का एक माध्यम बना लिए हैं।
तो आप इसको ऑर्गेनाइज्ड क्राइम समझते हैं कि ये ऑर्गेनाइज्ड क्राइम बन चुका है?
जी जी बिल्कुल बिल्कुल, और इसका लाभ हम लोग को मिल रहा है। जनता इनसे दूर जा रही है क्योंकि वास्तविकता आज जनता पहचान चुकी है कि ये लोग जनता के हितैषी नहीं हैं, नक्सलवाद के आड़ में मजा मौज ऐश करने का एक माध्यम बना रखे हैं, जनता समझ चुकी है।
आपसे आखिरी 2-3 सवाल मैं पूछूंगा कि एक बार आपने एक जगह पर कहा था कि अगर आप आदिवासी नाम को देखें तो उसमें हर जगह पर राम बहुत ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है, और इस वक्त उसको लेकर भी आपकी तरफ से काम भी चल रहा है, यहाँ पर रामपथ का भी निर्माण हो रहा है, वहां पर अभी क्या कार्य चल रहा है और, और क्या-क्या हो सकता है वहां पर, अगर हम उसको देखें कि उसमें क्या कुछ हो चुका है और आगे क्या होगा।
देखिए, एक तो हम लोग सौभाग्यशाली हैं chhattisgarh वासी कि माता कौशल्या की नगरी है, भगवान राम का ये ननिहाल है और 14 वर्षों के अपने वनवास काल का अधिकांश समय भगवान राम ने chhattisgarh के अंदर में बिताया है और यहाँ अनेकों उनसे जुड़े हुए उनके पद चिन्ह हैं। यहाँ शिवरी नारायण में शिवरी धाम है जहाँ पर माता सबरी के वो जूठे बेर खाए थे।
और हम लोग यहाँ पर रामलला दर्शन योजना की भी शुरुआत किए हैं और हर सप्ताह यहाँ से एक ट्रेन राम भक्तों का अयोध्या जा रहा है, बसेस भी जा रही हैं। सरगुजा जैसे क्षेत्र में जहाँ पर अयोध्या से दूरी कम है, वहाँ से बसों के माध्यम से भी राम भक्तों को हम लोग सरकारी खर्चे पर भगवान राम का दर्शन करा रहे हैं। और एक जो यहाँ पर पांच शक्तिपीठ हैं, वो पांचों शक्तिपीठ को शक्तिपीठ सर्किट बनाने का काम यहाँ पर करने वाले हैं। उसमें आपके डोंगरगढ़ है, कुदरगढ़ है, दंतेवाड़ा है, आपका चंद्रपुर है और कुदरगढ़ है। तो ये पांचों जो शक्तिपीठ है इनको जोड़ने का काम करने वाले हैं और जो राम वन गमन पथ है उसका भी विकास करने वाले हैं। तो इस तरह से हम लोग कोई कोर कसर नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि ये chhattisgarh भगवान राम का ननिहाल है।
विष्णुदेव जी, आपसे कई सारे सवाल पूछने थे। आपसे ये भी पूछना था कि आप जन औषधियों में और जो, क्योंकि आप आदिवासी समुदाय से जुड़े हुए हैं, कई औषधियों में आपका बड़ा आपकी रुचि रही है कि वहां पर किस तरीके की औषधियां भी वहां पर उपलब्ध हैं, उसके बारे में फिर कभी हम आपसे बात करेंगे। लेकिन क्योंकि समय अब खत्म हो रहा है हमारा, तो एक बार जाते जाते आपसे ये जरूर पूछना चाहेंगे कि जो दो हज़ार सैंतालीस का जो आपका एक विजन है chhattisgarh के लिए, और उस विजन को जब आप देखते हैं आगे, तो आप उस विजन के नजरिए से हमें क्या दिखा सकते हैं कि हम आने वाला क्या chhattisgarh देखेंगे?
देखिए, हम लोग का सौभाग्य है कि श्री नरेंद्र मोदी जी इस देश के प्रधानमंत्री हैं, जो एक सौ चालीस करोड़ भारतवासियों को अपना परिवार मानते हैं और रात दिन उनके लिए वो जीते हैं। और पिछले दस वर्षों में हमारा ये जो देश आर्थिक क्षेत्र में ग्यारहवें स्थान पर खड़ा था, उसको अपने अथक परिश्रम और दूरदृष्टि के कारण पांचवें स्थान पर लाके खड़ा कर दिया है। और आने वाले पांच वर्षों में जब वो तीसरी बार प्रधानमंत्री बने हैं तो पूरे विश्व का तीसरा सबसे बड़ी आर्थिक ताकत बनाने का उनका संकल्प है और दो हज़ार सैंतालीस तक इस देश को विकसित भारत के रूप में खड़ा करने का उनका संकल्प है। तो हम लोग chhattisgarh वासी भी संकल्पित हैं उनको योगदान देने के लिए। और आने वाले पांच वर्षों में जो आज हमारे प्रदेश का जीएसडीपी पांच लाख करोड़ का है, उसको आने वाले पांच वर्षों में जस्ट इसका डबल दस लाख करोड़ करने वाले हैं। और एक विकसित chhattisgarh का एक विजन डॉक्यूमेंट हम लोग बना रहे हैं और लगातार इस पर काम जारी है। लगातार बैठकें हो रही हैं किसानों के साथ, युवाओं के साथ, व्यापारियों के साथ, आ, हमारे और भी जितने भी बुद्धिजीवी वर्ग हैं, महिलाओं के साथ, सबके साथ बैठक लगातार कर रहे हैं और उनका आ, हम लोग सलाह मशवरा कर रहे हैं, उनके विचार जान रहे हैं और एक विकसित chhattisgarh का विजन डॉक्यूमेंट तैयार होगा और 1 नवंबर जब हमारे प्रदेश का स्थापना दिवस होगा उस दिन हम लोग इस विजन डॉक्यूमेंट को इस प्रदेश की जनता को समर्पित करेंगे।
Vishnudev Sai ji, Diamond States Summit में हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। News18 इंडिया पे आपसे जल्द फिर मुलाकात करेंगे।
News18 परिवार को हमारे तरफ से भी बहुत धन्यवाद ये Diamond States Summit करने के लिए, जिसके माध्यम से आज आप सब लोगों के समक्ष हमें उपस्थित होने का अवसर मिला। बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
मुख्यमंत्री जी, आपसे आग्रह है कि आप मंच पर कृपया बने रहें। मैं अनुरोध करूंगी News18 इंडिया और हिंदी डिजिटल के।
तो महामंच पर महासंवाद आखिर कैसे संवर रहा है chhattisgarh, ये तमाम बातें रखी मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने News18 के साथ इस खास मंच पर चर्चा के दौरान। तो ये सबसे बड़ा मंच, सबसे बड़ी चर्चा। मुख्यमंत्री ने कहा कि कांग्रेस जनादेश को संभाल नहीं पाई, कांग्रेस ने 5 साल में कोई काम नहीं किया।